नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर से हाजिर हुई हूँ एक नई रेसिपी के साथ जो कि है egg biryani. देखिए कितनी अच्छी लग रही है देखने में। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए तेल अच्छे से गर्म हो गया है, तो हम इसमें जो है प्याज फ्राई करने के लिए डाल रहे हैं। मैंने 3 मीडियम साइज प्याज लिए हैं, इन्हें मैं अच्छे से फ्राई करूंगी। इनका कलर जो है वो बिल्कुल ब्राउन होना चाहिए। देखिए प्याज ब्राउन हो गए हैं, अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। अब दूसरी साइड मैंने ये अलग बर्तन रख लिया है जिसमें मैंने पानी बॉईल होने के लिए रखा है। इसमें मैं 3 से 4 लौंग डाल दूंगी। अब इसे एक बॉयल आने दूंगी। अब देखिए पानी गर्म हो गया है। अब मैं इसमें चावल ऐड कर देती हूँ। मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है, अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। मैंने 1 कटोरी बासमती चावल लिए हैं, तो मैं 1 चम्मच छोटा इसमें नमक ऐड कर दूंगी। देखिए इन चावलों को हमें पूरी तरह नहीं पकाना है, सिर्फ 70% ही कुक करना है। अब उसी कुकर में मैं 2 हरी इलायची, 4 लौंग और तेज पत्ता डालूंगी। इन्हें थोड़ा सा भूनूंगी और इनमें प्याज ऐड कर दूंगी। ये एक मीडियम साइज प्याज है, इसे मैं फ्राई करूंगी। 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसमें टमाटर ऐड कर दूंगी। एक मीडियम साइज टमाटर मैंने इसमें डाला है। अब इसे अच्छे से भून लेंगे मसाले को। 1.5 टीस्पून मैं इसमें नमक ऐड कर दूंगी। हाफ टी स्पून हल्दी, 1 टीस्पून गरम मसाला। अब इसे अच्छे से मिक्स करूंगी और इसे अच्छे से भूनने दूंगी। 2 टेबलस्पून हम इसमें दही ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे।
देखिए दूसरी साइड हमारे जो चावल हैं वो हो चुके हैं। अब हम इसे एक साइड में निकाल के रख लेते हैं। अब देखिए मैं ड्राई रोस्ट मसाला तैयार करने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने थोड़ा सा धनिया लिया है, थोड़ा सा ज़ीरा लिया है, थोड़ी सी काली मिर्च ली है और ये देखिए लाल मिर्च ली है। अब मैं इनको पैन में डालूंगी और थोड़ी देर भून लूंगी। जैसे ही इसमें से धीमी धीमी खुशबू आने लगे, गैस बंद कर दे और इसे दरदरा पीस लें। देखिए मैंने रोस्ट किए हुए मसाले को दरदरा पीस लिया है। अब मैं इसमें मिक्स कर देती हूँ। इसी वजह से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब देखिए दूसरी साइड मैंने थोड़ा सा तेल पैन में गर्म होने के लिए रख दिया है। बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। बिना टाइम गवाए हम इसमें थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी सी लाल देगी मिर्च डालेंगे और उसमें ये मैंने बॉईल करके रखे हुए हैं अंडे 4, उनको फ्राई करूंगी। अच्छे से फ्राई करना है इन्हें। देखिए अंडे अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब मैं इन्हें निकाल लेती हूँ। अब इसी बर्तन में मैं 2 अंडे तोड़कर डालूंगी। ये देखिए मैंने 2 अंडे तोड़ लिए हैं। अब ये देखिए तैयार हो गया है। अब हम इसे अलग बर्तन में निकाल लेते हैं। अब देखिए मैं इसका थोड़ा सा मसाला निकाल रही हूँ लेयरिंग के लिए। अब इसे अच्छे से फैला दूंगी। अब देखिए हम इसकी लेयरिंग करने जा रहे हैं। ये मसाला है हमारा। अब इसके ऊपर हम चावल डाल देंगे थोड़े थोड़े। इसकी एक layer तैयार करेंगे। अब मैं इसमें मसाला ऐड करूंगी। अब देखिए मैंने इसकी layer कर दी है एक तैयार। अब इसके ऊपर मैं ये देखिए जो मैंने अंडा फ्राई किया था वो डाल दूंगी इस तरह से।
अब इसमें मैं ऊपर जो लेयरिंग करूंगी उसमें थोड़ा सा पुदीना और हरा धनिया डाल दूंगी। अब मैं इससे ऑनियन से लेयरिंग कर देती हूँ इस तरह से।
अब मैं बाकी के बचे हुए चावलों को इसमें डाल दूंगी सेकंड layer के लिए और इसे अच्छे से फैला दूंगी। ये देखिए, फैला दिया मैंने चावल को। और अब अंडे को भी मैं बचे हुए को इसी प्रकार फैला दूंगी चावलों के ऊपर और इसकी भी एक layer तैयार कर लूंगी।
और ये देखिए ये वाले अंडे भी। अब इसके ऊपर मैं फिर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल दूंगी और पुदीना भी। अब देखिए ये ऑप्शनल है, ये है केसर वाला दूध, मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। ये देखिए अंडे के ऊपर भी मैंने इस तरह से अंडे डालने के बाद थोड़ी सी लेयरिंग कर दी है ऑनियन की। अब मैं इसका ढक्कन बंद कर देती हूँ। बस इसे दम लगाना है, एक सीटी आने पे ही इसे बंद कर देना है। एक सीटी आ गई थी, उसके बाद मैंने बंद कर दिया था। अब ठंडा हो गया है तो मैं इसे खोलने जा रही हूँ। ये देखिए हमारी बिरयानी तैयार है। देखिए कितने खिले खिले चावल बने हैं। अब मैं इसको सर्व करती हूँ।
देखिए हमारी यम्मी egg biryani बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी ये egg biryani recipe अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.